YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
वहीं हरियाणा के वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु ने कहा कि राज्य के सरकारी कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग की तर्ज पर विभिन्न भत्तों की दरों को संशोधित किया गया है और ये बढ़े हुए भत्ते 1 मई 2018 से प्रभावी होंगे और वित्त विभाग द्वारा इस बारे में अधिसूचना जारी कर दी गई है। उन्होंने बताया कि सातवें वेतन आयोग की तर्ज पर बढ़ाए गए विभिन्न भत्तों में निर्धारित बाल शिक्षा भत्ता जो कि सात सौ पचास रुपए था, उसे बढ़ाकर अब एक हजार एक सौ पच्चीस रुपए प्रति महीने कर दिया गया है। साइकिल भत्ता जो कि दो सौ रुपए प्रति महीने है। डॉक्टरों के लिए एनपीए की दर को संशोधित मूल वेतन का बीस प्रतिशत, मोरनी हिल में तैनात कर्मचारियों को पर्वतीय क्षेत्र मुआवजा भत्ता मूल वेतन का ढाई प्रतिशत, विभिन्न विभागों, सार्वजनिक उपक्रमों और नगर समितियों के सफाई कर्मचारियों को विशेष भत्ता छह सौ पच्चीस रुपए प्रति महीने दिया गया है। निःशक्त जन के लिए वाहन भत्ते की दर को मूल वेतन का दस प्रतिशत न्यूनतम पच्चीस सौ रुपए और अधिकतम बहत्तर सौ रुपए प्रति माह करने की किया गया है। इसके अलावा साथ ही महंगाई भत्ते को भी वाहन भत्ते में जोड़ा जाएगा। निःशक्त महिला सरकारी कर्मचारी को चाइल्ड केयर के लिए पंद्रह सौ रुपए प्रति बच्चा दिए जाएंगे। राज्य में पहली बार ऐसा भत्ता शुरू किया गया है। ये भत्ता उस निःशक्त महिला सरकारी कर्मचारी को मिलेगा जो चालीस प्रतिशत या इससे अधिक निःशक्त होंगी। तो हरियाणा कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी की गई है। वित्त विभाग ने अधिसूचना जारी की है और साथ ही आपको बता दें कि इस अधिसूचना के अनुसार जो है भत्तों में बढ़ोतरी होने जा रही है। हरियाणा कर्मचारियों के ये अधिसूचना जारी की गई है। ये अधिसूचना की कॉपी हम आपको लगातार दिखा रहे हैं टीवी स्क्रीन पर जो कि जारी की गई है और ऐसे में अब राहत मिलने वाली है और हरियाणा के कर्मचारियों के भत्तों में इजाफा होने जा रहा है। तो हरियाणा कर्मचारियों के भत्तों में बढ़ोतरी की जा रही है सरकार की ओर से। साथ ही वित्त विभाग ने अधिसूचना इसकी जारी कर दी है। आपको बता दें कि निःशक्त जनों के लिए भी राज्य में पहली बार भत्ते जो हैं वो शुरू किए जा रहे हैं और ऐसे में निःशक्त महिला सरकारी कर्मचारी को चाइल्ड केयर के लिए पंद्रह सौ रुपये प्रति बच्चा दिए जाएंगे। कहा जा रहा है कि राज्य में ऐसा पहली बार जो है ऐसा भत्ता शुरू किया गया है। ये भत्ता उस निःशक्त महिला सरकारी कर्मचारी को मिलेगा जो चालीस प्रतिशत या इससे अधिक निःशक्त होगी। तो हरियाणा में सरकारी कर्मचारियों को अब ये राहत जो है सरकार की ओर से दी जा रही है, वेतन बढ़ोतरी की जा रही है और इसके साथ ही इसे लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी गई है।
तो वित्त विभाग ने अधिसूचना जारी की है और आपको बता दें कि हरियाणा कर्मचारियों के भत्तों में बढ़ोतरी जो है की जा रही है। सरकार की ओर से राहत जो है कर्मचारियों को दी जाएगी और इसके साथ ही वित्त विभाग की ओर से यह अधिसूचना जारी की गई है। आपको बता दें कि निःशक्त महिलाओं के लिए भी भत्ता जो है जारी किया जाएगा और कहा जा रहा है कि राज्य में ये पहली बार होने जा रहा है। और इसके अलावा आपको बता दें महंगाई भत्ते में भी बढ़ोतरी की गई है और शिक्षा भत्ता जो कि दिया जाता था उसमें भी बढ़ोतरी की गई है और इसके साथ ही हरियाणा के सरकारी कर्मचारियों को ये राहत जो है देने की कोशिश सरकार की ओर से की गई है। भत्तों में बढ़ोतरी की गई है। वित्त विभाग ने अधिसूचना जारी की है।